आईपेल 2022 के 33 माच में चेनाई सूपर किंग्स के खिलाफ मुबब इंडिस की खतान रोहिच चर्मा की खराफ फॉर्म का नाजारा एक बार फिर से देखने को मिला रोहिच चर्मा इस माच में सिल्वर डग का शिकार हुए और मुकेश चोधरी के गेंद पर उन्होने कैच मिचल स्रैशनर को तमा दिया हिटमन ने दो गेंदू का सामना किया और उनकी पारी कांथ हो गया अस माच में शूने पर आउट होने के बाद रोहिच चर्मा आईपेल में सबसे जादा बार शूने पर आउट होने वाले खिलाडियों के लिस्ट में नंबर वन पर आ गए है आईपेल में ये चौधवा मौका था जब रोहिर शर्मा शून्या यानिकी डग पर आउट होकर पवेलियन लोटे आईपेल में तेरा बार शून्या पर आउट होने के मामले में दूसरों नंबर परकर खिलारी हैं जिसमें प्यूश चावला, हर्विजन सिंग, पार्तव पतेन, मंदीप सिंग, अलजिंके रहारी और अमबाती राइडू शामिल है अब इनमें रोहिर शर्मा का नाम सबसे उपर आ गया है साथी आईपेल के मौझूदवा सीजन में रोहिर शर्मा के प्रुदर्शन को देखे तो अब तक उनकी बल्ले से एक भी अर्थिश तक नहीं निकला है उन्होंने अभी तक 41, 10, 3, 26, 28 और 6 रण मनाए है इतमें ने अपनी खराब प्रुदर्शन से इस सीजन सभी को निराश किया है रोहिर की फैंस और अब हम भी उमीद कर रहे हैं कि वो जल्थी अपनी पूरानी फॉर्म इलोटे और बड़ी-बड़ी हिट्स रगाए